Hello friends, Radhe Radhe, welcome back to my channel, जहां पर बातें करते हैं हम ऑल इन टॉपिक पर। तो गाइस देखिए, मेरी radha rani बैठी हुई हैं और आज मैं आपको दिखाऊंगी कि मैं radha rani की जो नाइट सेवा है, यानी कि जो उनकी रात की सेवा है, वो किस तरीके से करती हूँ। तो यहाँ पर देखिए बाल radha rani बैठे हुए हैं और मेरे साथ में कन्हैया भी बैठे हुए हैं। और रोज़ डेली मैं कैसे उनका जो रा-, ना-, रात का रूटीन है वो करती हूँ। तो गाइज़ यहाँ पर देखिए, मैं जहाँ पर thakur ji को बैठाती हूँ, उनका बिस्तरा लगाती हूँ, तो अभी जो radha rani वहीं पर बैठे हुए हैं। और यहाँ पर देखिए कितनी प्यारी भी लग रही है ना बैठी हुई। तो जो मैं रात को उनको पोशाक पहनाती हूँ, तो इस तरीके के मैंने जो अपने बाल radha rani के, अपने thakur ji के बनियान बनाए हुए हैं, रात को मैं इन्हीं को ही पहना के उनको शयन कराती हूँ, क्योंकि जो कॉटन की पोशाक होती है वो भी मुझे कंफर्टेबल नहीं लगती है, तो मैं ये वाली पोशाक में ही अपने thakur ji को शयन कराती हूँ। तो सबसे पहले जो है उनकी जितना भी उनका सामान है वो मैं उतार लूँगी, उनकी पगड़ी हुई और उनके बाल, मतलब जो कंफर्टेबल हम महसूस करते हैं वही बाल गोपाल जी को कराया जाता है, वही thakur ji को कराया जाता है। एक बच्चे की तरह ही इनकी सेवा की जाती है। तो यहाँ पर जो thakur ji ने जो भी धारण किया हुआ है वो मैं सारा सामान जो thakur ji का है वो निकाल दूँगी। और जो गाइज मैं सामान thakur ji का जो है रात को ही निकाल कर रख देती हूँ, मतलब कि उनको भी मैं अच्छी तरीके से ही समेट कर रख देती हूँ। और यहाँ पर निकाल दूँगी thakur ji की पोशाक। तो ये पोशाक निकाल के मैं जो thakur ji को उनका जो बनियान है और नैपी है रात को वही पहना कर सुलाती हूँ, यानी कि गर्मियों में। और जो सर्दियों की सेवा होती है वो अलग होती है, वो भी मैंने आपके साथ शेयर की हुई है कि मैं जो thakur ji की सर्दियों में सेवा कैसे करती हूँ, night routine कैसे है और फुल डे रूटीन कैसे है, ये भी मैंने वीडियो में आपको अपने चैनल पर दिखाया हुआ है। तो thakur ji को यहाँ पर मैंने जो है कॉटन का बनियान बनाया हुआ था, अपने हाथों से बनाया हुआ है, वो ही पहना रही हूँ। और मैं रात को thakur ji को यही बनियान पहना करके सुलाती हूँ। thakur ji को क्या, radha rani को भी मैं यही जो रात की उनकी ड्रेस है यही पहना कर सुलाती हूँ। कॉटन की जो फ्रॉक वाली पोशाक होती है वो मुझे कंफर्टेबल नहीं लगती है, तो मैं उनको नहीं पहनाती हूँ। और यहाँ पर देखिए बाल radha rani के जो मैं मेरी radha rani है उनकी भी जो पोशाक आराम से निकाल दूँगी। और जो जितना भी सामान radha rani या मेरे thakur ji पहने हुए रखते हैं तो मैं साथ-साथ उन सामानों को भी अच्छी तरीके से समेट के रखती रहती हूँ।
और जो गाइस जो सुबह की सेवा होती है, उसमें भी मैं क्या करती हूँ, उसमें भी जो रात को है thakur ji का सारा सामान निकाल कर रात को ही रख देती हूँ, क्योंकि सुबह जो थोड़ी सी जल्दी होती है और जल्दी में इतना सामान नहीं निकाला जाता है तो मैं रात को ही उनको निकाल के रख देती हूँ। और यहाँ पर देखिए मैंने जो अपनी बाल radha rani के हेयर भी निकाल दिए हैं, उनके कंगन भी निकाल दिए हैं और उनका हार भी निकाल दिया है। और देखिए कितनी सुंदर है ना हमारी राधे प्यारी, मेरी लाडो बहुत अच्छी है। और ये देखिए सारा सामान धीरे धीरे निकाल दूंगी और radha rani के जो पोशाक भी निकाल दूंगी। और पोशाक निकालने के बाद तो गाइस देखिए पोशाक में ना पीछे मैं पिन लगा देती हूँ, क्योंकि फिर पोशाक इधर उधर नहीं होती है और ठीक रहती है। तो ये देखिए गाइस मैंने जो radha rani की अपनी पोशाक निकाल दी है और इनको भी मैं वही बनियान पहना दूंगी। ये देखिए गाइस, और ये बनियान गाइस मैंने घर पर ही बनाए हुए हैं। मैंने काफ़ी सारे बनियान बनाए थे, वो भी वीडियो चैनल पर अपलोड है, वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। तो इसी तरीके से मैं छोटे वाले लल्ला को भी उनकी भी पोशाक निकाल करके उनको भी यही वाली बनियान पहना दूंगी। और गाइज आप जो कॉटन की फ़्रॉक होती है ना, बिल्कुल नॉर्मल सी होती है कॉटन की फ़्रॉक, वो भी आप पहना सकते हैं। और जो घर में बना रखे हुए हैं बनियान कॉटन के, या फिर बहुत हल्की सी पोशाक thakur ji की बनाई है, आप कुर्ता पजामा भी रात को thakur ji को पहना करके सुला सकते हैं। तो देखिए कितना कंफर्टेबल महसूस कर रहे हैं ना, जैसे हम लोग भी करते हैं इसी तरीके से ये भी एक ही मुद्रा में बैठे रहते हैं। तो देखो ध्यान रखना तो बनता है, वैसे तो मैं दिन में भी उनको शयन करा देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने thakur ji को और अपने भगवान जी को सभी को दूध का भोग लगा दिया था, क्योंकि रात को मैं उनको दूध का ही भोग लगाती हूँ और दूध का भोग लगाने के बाद ही मैं पोशाक बदलती हूँ, क्योंकि पूजा करने के साथ ही थोड़ी देर बाद मैं उनको भोग लगा देती हूँ। और ये देखिए तीनों के तीनों तैयार होकर बैठ गए हैं और कितने सुंदर लग रहे हैं ना। तो ये देखिएगा गाइज। और अब मैंने कटोरी में पानी लिया है, क्योंकि मैं रोज़ डेली अपने thakur ji की ऐसी ही सेवा देती हूँ, तो उनका जो टावल है वो भी मैंने ले लिया है। और टावल को मैं डिप करके उसको हल्का सा निचोड़ दूंगी, हल्का सा डिप कर लूँगी और उसको निचोड़ करके ये देखिए thakur ji का फेस साफ़ कर देती हूँ, उनके हाथ पैर साफ़ कर देती हूँ। ऐसे ही मैं अपनी बाल radha rani के भी ऐसे ही कर देती हूँ। तो देखिए उनको बहुत अच्छा लगता है ठंडा ठंडा सा, गर्मियों में तो ख़ास ऐसा ही लगता है। तो ये देखिए मैं बहुत आराम से अपने thakur ji का जो फेस, हाथ और अपनी बाल radha rani का जो है वो आराम से साफ़ कर रही हूँ।
क्योंकि हम अपने बच्चों का भी तो ऐसे ही करते हैं ना, उनको भी जब रात को कपड़े बदलते हैं उनका भी ऐसे ही करते हैं, छोटे वाले लल्ला का भी ऐसे ही कर दूँगी। तो देखिए गाइस, मैंने तीनों का जो हाथ पैर हैं वो साफ़ कर दिए हैं। तो गाइज़ आप भी इसी तरीके से thakur ji की सेवा करिएगा और गीला कपड़ा लगाने के बाद, यानी कि गीले कपड़े से साफ़ करने के बाद मैं उनको सूखे कपड़े से भी साफ़ कर देती हूँ। बिल्कुल अच्छे से पोंछ देती हूँ कि पानी उनके फेस पर या उनके हाथ पैर पर ना रहे और वो गीले गीले ना रहे। तो बहुत अच्छे से पूछिएगा आप भी, क्योंकि इससे क्या होता है कि जो thakur ji का विग्रह होता है वो भी ख़राब नहीं होता है। और जो मैं thakur ji को जहाँ पर सुलाती हूँ वहाँ पर मैंने बड़े ही दो पिलो बनाए हुए हैं, यानी कि जो कुशन कवर बनाए हुए हैं उनके वो पीछे लगा देती हूँ। और साथ में जो उनके छोटे वाले पिलो हैं जिस पे thakur ji को मैं शयन कराती हूँ, जिस पर सुलाती हूँ, वो भी मैंने लगा दिए हैं। और जहाँ पर मैं thakur ji को सुलाती हूँ, यानी कि ये जो मैंने चादर बिछाई हुई है रेड कलर की, इसके नीचे मैंने thakur ji के लिए गद्दा बिछाया हुआ है ताकि उनको चुभे ना कुछ भी चीज़ और वो बहुत आराम से सो सके। तो यहाँ पर देखिए thakur ji को मैं थोड़ी सी उनकी चरण सेवा दे देती हूँ, जैसा भी वो मुझसे कराते हैं। मैं तो देखो जी ऐसा ही कर देती हूँ, सिर्फ भाव होना चाहिए, प्रभु तो भाव को देखते हैं। इतनी ही सेवा मुझसे होती है जैसे मेरी प्रभु करा देते हैं। मैं तो पहले ही ये बोल देती हूँ, प्रभु जी जैसी आप सेवा मुझसे कराएँगे मैं तो देखो ऐसे ही सेवा कर दूँगी। तो दोनों तरफ से मैं thakur ji की कमर को आराम से दबा रही हूँ, इधर भी और इधर भी उनके चरणों को भी दबा रही हूँ, क्योंकि देखिए एक ही मुद्रा में बैठे रहते हैं तो सारा दिन उनको भी कैसा लगता है कि भाई सारी दिन एक ही मुद्रा में बैठे रहते हैं। और यहाँ पर थोड़ी सी थपकी देकर मैं उनको सुला दूँगी और सुलाते समय मैं थोड़ी सी गुनगुना देती हूँ, यानी कि लोरी सुना देती हूँ। और radha rani के भी देखिए कितनी सुंदर पंजेब लग रही है मेरे राधे के पैर में, और उनको भी मैं थोड़ी सी चरण सेवा दे देती हूँ, उनके हाथ पैर को ऐसे ही दबा देती हूँ। और आप भी ज़रूर ऐसे करिएगा अपने गोपाल जी के साथ, क्योंकि देखो छोटे बच्चे ही होते हैं। तो इनको भी मैं आराम से ऐसे थोड़ा सा दबा दूँगी उनका शरीर, क्योंकि कंफर्टेबल उनको महसूस होगा, और उनको भी मैं आराम से सुला दूँगी। ये देखिए, और मैंने दोनों को, जो मेरे thakur ji हैं, मेरे केशव हैं और मेरी लाडो है, मैंने दोनों को लिटा दिया है और थोड़ा-थोड़ा सा उनके पैरों को भी दबा देती हूँ और भी। तो गाइज़ यहाँ पर आप इत्र की भी मालिश कर सकते हैं। मैं इत्र की भी मालिश कभी-कभी thakur ji को कर देती हूँ, रोज़ तो नहीं करती हूँ, कभी-कभी करती हूँ, क्योंकि भाई, रोज़ मैं ऐसे ही मुँह पोंछ के ऐसे ही वो कर देती हूँ। और ये देखिए, यहाँ भी मैं छोटे वाले लाला को भी थपेड़ के, यानी कि जो बच्चों को जैसे लोरी दे के प्यार से माँ सुलाती है ना तो इसी तरीके से मैं अपने गोपाल जी को, अपनी radha rani को और अपने छोटे वाले बल्लू को सुला दूँगी। और यहाँ पर ये मैंने देखिए इनकी कॉटन की चादर बनाई हुई है और ये गर्मी में मैं चादर उठा के, उड़ा कर ही इनको सुलाती हूँ। और गाइज़ गर्मी की तो कोई परेशानी होती नहीं है क्योंकि यहाँ पर एसी चलती रहती है, इसलिए मैं इनको मंदिर के अंदर नहीं सुलाती हूँ क्योंकि मैं उनको बाहर ही सुलाती हूँ। हमारा मन नहीं मानता है कि मंदिर के अंदर thakur ji को सुलाया जाए क्योंकि देखो गर्मी उनको भी लगती है। तो यहाँ पर मेरे thakur ji देखिए कितने आराम से सो चुके हैं। तो गाइज़ ये जो मेरे thakur ji का, मेरी बाल radha rani का जो night routine है, यानी कि जो रात का रूटीन है, वो मैं इस तरीके से ही करती हूँ। और गाइज़ इनके पास मैंने उनके पीने का पानी भी रख दिया था, उस साइड में रख देती हूँ और जब उनको रात को प्यास लगे ताकि वो पानी पी सके। तो यहाँ पर देखिए आराम से शयन कर रहे हैं, कितने आराम से लेटे हुए हैं। तो गाइज़ ये जो मेरे thakur ji का night routine है, ये आपको कैसा लगा, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और कान्हा जी से रिलेटेड या फिर radha rani से रिलेटेड आप मुझे क्वेश्चन भी कर सकते हैं कि मैं किस चीज़ पर thakur ji के लिए वीडियो बनाऊं। मैं ज़रूर कोशिश करूंगी कि आपके कहने के अनुसार, आपके कमेंट के अनुसार मैं उसको पूरा कर सकूं। तो आज के लिए इतना ही। राधे राधे, हरे कृष्णा, शुभ रात्रि गाइज़।